Hello friends, आज हम इस पाँच मीटर कपड़े से सूट की कटिंग सीखेंगे। सलवार सूट दोनों चीज़ कट करेंगे। अब फ्लावर्स आप देख सकते हो, अप और डाउन दोनों पोजीशंस में है तो दोनों पल्ले साथ कट जाएँगे। सबसे पहले मैं इस पाँच मीटर फैब्रिक में से शर्ट के लिए कपड़ा अलग करूँगी। मुझे शर्ट तैयार करनी है 44 इंचज़ की, तो मैं 44 इंचज़ में 3 ऐड करके यानी 47 इंचज़ की लंबाई लूँगी। 47 का डबल करके फिर मैं इसको इसके अंदर से कट करके kurti का कपड़ा अलग निकाल लूँगी। अब मैंने कपड़े में से kurti के लिए कपड़ा अलग निकाल लिया है। अब मैं इसके ऊपर करूँगी मार्किंग। अब आप ये मेजरमेंट्स देख सकते हो। अब एक होता है फुल bust और दूसरा होता है हिप। कई केसेस में आपको फुल bust ज़्यादा देखने को मिलेगा, हिप कम होगा। कई केसेस में हिप ज़्यादा होगा तो फुल bust कम होगा। आप अपने मेजरमेंट्स में देख लेना। अब मेरे में हिप ज़्यादा है तो मैं हिप में दो इंच ऐड करके अपने फैब्रिक की मेजरमेंट्स लूँगी। उसकी जो विड्थ है फैब्रिक की वो कट करूँगी। अब जो हिप है वो साढ़े ग्यारह इंचीज़, मैं साढ़े ग्यारह में टू इंचीज़ ऐड करूँगी, साढ़े तेरह इंचीज़ होगा। अब मैं फैब्रिक की जो चौड़ाई है वो साढ़े तेरह के हिसाब से लूँगी। ये जो कन्नी बोलते हैं इसको, इस कन्नी से मैं साढ़े तेरह इंच के निशान लूँगी और पूरे फैब्रिक की लंबाई में चार पांच जगह मैं ये निशान ऐसे ले लूँगी। इससे हमारा जो फैब्रिक है बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। कटिंग करते टाइम हमें मार्किंग करते टाइम किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होएगी। सूट सिलने के बाद सूट के टेढ़े जाने के चांसेस भी बहुत कम हो जाते हैं। अब मैं ये साढ़े तेरह इंचेस की मार्किंग चार पांच जगह अपने कपड़े पे लेके लंबाई में फिर कपड़े को सेट करूंगी। आप भी इसी तरह से करोगे तो आपको भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ऊपर वाले मार्क निशान को और नीचे वाले निशान को पकड़ के फैब्रिक को झड़काते हुए अच्छे से सेट करेंगे सारे निशान, ताकि एक लाइन में आ जाए और फैब्रिक हमारा सीधे से सेट हो जाए। अब लंबाई की measurement के बाद हमारी बात आती है shoulder की। Shoulder का निशान जो लगाते हैं हम वो नेक के हिसाब से लगाते हैं। इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, मैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। जैसे मुझे बनाना है बोट नेक, बोट नेक के लिए shoulder लूँगी मैं, shoulder का आधा।
Shoulder का ठीक आधा हमें बोट नेक में लेना होता है। जैसे मेरा तीरा आया है पंद्रह इंच, तो मैं साढ़े सात इंच पे यहाँ मार्क करूँगी। बिल्कुल हमें आधा लेना होता है तीरे का जो आया होता है। जैसे जैसे नेक डेप्थ बढ़ती जाएगी तीरा कम होता जाएगा। अब मैं ऊपर से मार्किंग लूँगी अपनी अपर चेस्ट लाइन की, फुल bust लाइन की। अपर चेस्ट लाइन ऊपर से साढ़े छः इंच पे होती है। ये मोटा मोटा अंदाजा होता है, एग्जैक्ट नाप नहीं होता। मोटे पतले के हिसाब से ये कम ज़्यादा आप आधा इंच का फ़र्क कर सकते हो। अब दूसरी है full bust line. Full bust line मैं लूँगी ग्यारह इंच पे, आप साढ़े दस ग्यारह ले सकते हो मोटे पतले के हिसाब से। waist का भी वही है, पंद्रह इंच पे waist और बाईस इंच पे हिप। ये हमारी चार पांच लाइनें होती हैं। ये इनका कोई एग्जैक्ट नाप नहीं होता, मोटा मोटा नाप होता है। इससे आप अपने सूट पे हाफ इंच का अप डाउन करके मोटे पतले के हिसाब से सेट कर सकते हो। उसके बाद फिर मैं दूसरी तरफ भी सेम इसी आ, मार्क ये सेम निशान से ले लूँगी और फिर इनको आपस में ऐसे ज्वाइन कर देंगे। दोनों निशानों को आपस में ऐसे ज्वाइन करके आ, सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। ये हिप लाइन की लाइन, हिप की लाइन मैंने ड्रॉ की, ये waist लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ये फुल bust लाइन ड्रॉ करी। बस ये लाइन अच्छे से ड्रॉ कर लेनी है ताकि मार्किंग सही सही हो जाए। अब जो अपर चेस्ट है वो है सवा नौ इंच, हाफ इंच को ऐड किए बगैर लूजिंग वाला हम सिर्फ सवा नौ इंच पे पहले मार्किंग करेंगे। सवा नौ बंद, हमें सारी मार्किंग बंद साइड से करनी है। बंद साइड अपनी तरफ रखनी होती है और ओपन साइड दूसरी तरफ। बंद साइड से हमें सारी मार्किंग करनी होती है। सवा नौ इंचेस पे पहले हम मार्क करेंगे जो एग्जैक्ट नाप है बगैर लूजिंग डाले। फिर इस सवा नौ इंच का हम हाफ इंच हाफ लेंगे। सवा इंच को ऐसे इंची टेप को ऐसे फोल्ड करते हुए सवा नौ इंच पे मिलाएंगे और इसका बिल्कुल एग्जैक्ट हाफ निकल जाएगा और यहाँ हम मार्क कर लेंगे। बोट नेक के लिए, क्लोज नेक के लिए और थ्री फोर इंचेस नेक के लिए हमें पौने तीन इंच पे आगे मार्किंग करना होता है। ये निकल के आएगा क्रॉस बैक, ये हमारा क्रॉस बैक निकल जाएगा। अब ऊपर जो मार्क लिया था साढ़े सात पे, उस मार्क को इस मार्क के साथ मिला देंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अब उसके बाद जो हाफ इंच लूजिंग वाला है फुल bust में, वो जो मार्किंग थी अब हम उस मार्किंग के हिसाब से निशान लगाएंगे। यानी हमारा पौने दस आया हुआ है तो अब हम पौने दस इंच पे मार्क कर लेंगे।
और two inches extra sewing margin के लिए अंदर कपड़ा छोड़ने के लिए टू इंचीज़ एक्स्ट्रा लेंगे। आप डेढ़ इंच, दो इंच जितना आप चाहें उतना अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा। मैं दो इंचीज़ रखती हूँ। उसके बाद है फुल bust. फुल bust मेरा है दस इंचीज़, दस इंच पे। अब मैं टेन इंच पे निशान लगा लूँगी। waist वही सेम टू इंचीज़ एक्स्ट्रा रखूँगी मैं अंदर फैब्रिक। waist है, जो waist का मार्क है मेरा साढ़े, वैसे तो मेरा साढ़े आठ है, लेकिन दो इंच मैंने प्लेट्स के लिए डाला है। वो मैं फ्रंट और बैक दोनों साइड प्लेट्स डालने वाली, इसीलिए दो इंच मैंने ऐड किया है। अगर आप सिर्फ बैक बैक में प्लेट डालना चाहते हैं तो एक इंच ऐड करें, और अगर आप प्लेट नहीं डालना चाहते तो आप कुछ भी उसमें ऐड ना करें, सीधा जो आपका निशान आए उसी के ऊपर आप मार्क कर सकते हो। पर मुझे दोनों साइड प्लेट्स डालनी है, फ्रंट और बैक, इसीलिए मैंने टू इंचज़ ऐड किया है। और टू इंचज़ सीविंग मार्जिन के लिए मैंने लिया है। हिप मेरा आया हुआ है यहाँ साढ़े ग्यारह इंच, मैं साढ़े ग्यारह इंच पे लाइन ड्रॉ निशान लूँगी अब। और सारे निशान को फिर आपस में मिला देंगे, सारे निशानों को आपस में मिला देना है। ये हमारी फिटिंग वाली लाइन होती है, यहाँ से मशीन जाती है, इस निशान के ऊपर से मशीन जाती है। और ये जो बाहर वाला निशान है ये एक्स्ट्रा कपड़ा होता है जिसे हमें अंदर रखना होता है। आप इसे दो इंच ना लेके डेढ़ इंच भी रख सकते हैं, कम से कम डेढ़ इंच रखिए ताकि आगे बंदा बंदा अगर मोटा हो जाए तो उसे अपना सूट खोलना पड़ जाए तो उसके लिए उसके अंदर फैब्रिक की ज़रूरत होती है, उस हिसाब से आप छोड़ सकते हो कम ज़्यादा। अभी यहाँ से हम राउंड शेप इसको दे के armhole का हाफ करके मेज़र करके देखेंगे इंची टेप रख के कि हमारा एग्जैक्ट armhole बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा, क्योंकि अगर armhole टाइट रह गया तो सूट चढ़ेगा नहीं और गला पीछे की तरफ जाने के चांसेस होते हैं। अब हमें क्या करना है, armhole 18 इंच आया है मेरे मेजरमेंट्स में, तो इसका मैं सीधा हाफ करूँगी। 18 का हाफ हुआ नौ इंचीज़, 18 का मैं हाफ करूँगी। 18 का हाफ करते हुए ये मेरा आ गया नौ इंच। अब मैं नौ इंच यहाँ इससे इंची टेप से मेज़र करके देखूंगी फैब्रिक के ऊपर। अब इस ये यहाँ से है जो ये सिलाई वाली लाइन है, यहाँ से ऊपर से हाफ इंच छोड़ने छोड़ते हुए हमारा नौ इंच बैठना चाहिए। इंची टेप को ऐसे थोड़ा सा दूर रखते हुए नापेंगे, लेकिन मेरा नहीं बैठ रहा, मेरा साढ़े आठ इंच बैठ रहा है, तो मैं गोलाई थोड़ी और अंदर की तरफ से गोलाई ले लूँगी। ज़रूरी नहीं है कि आपकी जो गोलाई है आप ऐसे ही लें स्ट्रेट लाइन में, अगर ये थोड़ा नीचे जाके भी होती है तो उसमें भी आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आने वाली। इस चीज़ की आप बिल्कुल परेशानी ना लें। अब दोबारा से जब आप मेज़र करके देखेंगे थोड़ी सी और अंदर की तरफ गहराई करने के बाद, तो आप पाएंगे कि आपकी जो मेज़रमेंट्स हैं वो एग्जैक्ट आ गए, मेरी नौ इंचज़ आ गई हैं। तो अब मैं ऊपर से हाफ इंचज़ को हाफ इंचज़ shoulder डाउन के लिए लूँगी और जो मैं बोट नेक बना रही हूँ तो बोट नेक की जो चौड़ाई होती है चार या साढ़े चार इंचज़ होती है। मैं साढ़े चार इंच बनाने वाली हूँ इसकी जो चौड़ाई है और साढ़े चार इंच पे यहाँ मार्क करते हुए shoulder डाउन कर दूँगी। हाफ़ इंचज़ पे जो मैंने मार्क किया था उसके साथ एक तिरछी लाइन ड्रॉ करके एक shoulder डाउन कर दिया। अब मैं सूट की कटिंग करूँगी। उसके बाद ये फैब्रिक हटा दूँगी, इसमें से हम सलवार के पार्ट निकालेंगे। अब ये जितने भी हैं इन सारे निशान को ऐसे पकड़ते हुए यहाँ छोटे छोटे नोचेज हम लगा लेंगे। ये नोचेज लगाना बहुत ज़रूरी होता है। छोटे छोटे नोचेज आप हर जो लाइन है, जितनी भी लाइन हमने ड्रॉ करी है, वो चाहे फुल bust लाइन है, waist लाइन है, हिप लाइन है, सारी लाइन पे हम छोटे छोटे नोचेज इस तरह से लगा लेंगे ताकि दूसरी तरफ मार्किंग करने में प्रॉब्लम ना आए। कुछ लोग कैंची के हिसाब, कैंची से ले लेते हैं, लेकिन मुझे वो थोड़ा सा तरीका ठीक नहीं लगता। मैं इसी तरह से लेती हूँ दोनों दूसरी साइड के मार्क। आप चाहें तो कैंची से ये निशान बनाते हुए दूसरी साइड मार्क ले सकते हो, लेकिन मुझे वो प्रोसीजर थोड़ा सा ठीक नहीं लगता, इसीलिए मैं वो जो कैंची वाली मार्किंग है वो नहीं लेती। अब नीचे से हम क्या करेंगे, ढाई इंच पे इधर निशान लगाएंगे। फट, फट्टा मोड़ने के लिए ढाई इंच का निशान लगाएंगे और ढाई इंच पे निशान लगाने के बाद एक नोच हम यहाँ पे लगा लेंगे। एक छोटा सा नोच इधर भी लगा देना है ताकि जब हम फट्टा मोड़ें तो दोनों तरफ से एक सार हमारा फट्टा है जो वो एक सार मुड़ जाए। अब जो ये मार्किंग है दूसरी साइड भी ले लेंगे। अब जो हमने नोचेज लगाए हैं उन नोचेज को अच्छे से सेट करके और फिर सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे और जो मार्किंग दूसरी उस साइड की है सेम उसी तरह से मार्किंग करते हुए सारे निशान को मिला देंगे।
फुल bust दस पे थी, waist हमारी साढ़े दस थी, हिप साढ़े ग्यारह था। सेम उसी जो दूसरी साइड निशान थे वही सारे निशान हमें इस साइड भी लगाने हैं और इनको सारे निशान को मिला देना है। उसके बाद हम फ्रंट और बैक पार्ट को अलग अलग कर लेंगे। अब प्लेट्स के हम निशान लगाएँगे। प्लेट्स के निशान के लिए फैब्रिक को पहले अच्छे से सेट करके रखेंगे और जो ऊपर से जो निशान होता है प्लेट का, ऊपर से ग्यारह इंच पे ऊपर से हम ग्यारह इंच पे निशान लगा लेंगे। ये हमने ग्यारह फुल bust का निशान ग्यारह इंच पे ले ले आई हुआ है। अगर आप साढ़े दस इंच पे निशान पतला है तो साढ़े दस पे ले सकते हो और मोटे के हिसाब से साढ़े ग्यारह, और उधर से बंद साइड से साढ़े तीन पे निशान लगाना होता है। फिर ग्यारह से नीचे चार इंच पे हम मार्क करेंगे, वो हमारा पहले से हुआ हुआ है waist वाला। और उसके बाद भी यहाँ पे भी हम साढ़े तीन इंच के ऊपर निशान लगाएँगे। उसके बाद यहाँ से फिर अगेन चार इंचज़ नीचे एक मार्क करेंगे और इस मार्क पे भी हम साढ़े तीन इंच पे मिलाएँगे, एक निशान मार्क करेंगे। बंद साइड से करनी है हमें साढ़े तीन इंच वाली। उसके बाद हम हाँ जो मिडल वाला जो साढ़े तीन इंच का निशान है उसके दोनों तरफ हाफ हाफ इंच पे हम मार्क करेंगे। जैसे अब मैंने जो है ये तीनों लाइन तो साढ़े तीन इंच पे होंगी, इधर से हमें साढ़े बंद साइड से साढ़े तीन इंच पे लेनी है तीनों लाइनें, इधर से भी साढ़े तीन, और ये वाली जो है मिडल वाला हमारा निशान है इसके ऊपर हम सेट करेंगे कोई भी, और उसके हाफ इंच ये इस साइड मार्क करेंगे और हाफ इंच पे ही दूसरी साइड मार्क करेंगे। उसके बाद हम इस मार्क को इस मार्क के साथ मिलाएँगे। इसे आप स्केल की हेल्प से भी मिला सकते हो और फ्री रफली भी आप इसको ड्रॉ कर सकते हो, लेकिन अगर आप रफली ड्रॉ नहीं कर सकते तो आप स्केल या फिर इंची टेप को ऐसे सेट करते हुए निशान ले सकते हैं। और सेम इसी तरह आप इसकी दूसरी तरफ भी निशान ले ले लीजिए और जो इसका फ्रंट पार्ट है फ्रंट पार्ट पे भी आप सेम इसी तरह से निशान ले लेंगे।
इसी तरह दूसरी साइड ले लेंगे और दोनों पल्लों पर प्लेट्स के, मैंने दोनों पल्लों पर प्लेट्स के निशान लेने हैं, इसीलिए मैं दूसरे पल्ले पर भी सेम इसी तरीके से प्लेट के निशान लूँगी। अब मैं फ्रंट पार्ट में armhole की जो गहराई है वो दे रही हूँ। इसे हमें आधा इंच थोड़ा सा गहराई देनी, आधा इंच ज़्यादा गहराई देनी होती है फ्रंट पार्ट के armhole को। इस तरह से आप फ्रंट पार्ट की गोलाई कर सकते हैं और इसे हमें सिलाई के निशान तक ही गोलाई देनी होती है, आगे नहीं देनी होती। ये हमारी है जो कटिंग है फ्रंट फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की हो गई है। अब हम करेंगे स्लीव्स की कटिंग। स्लीव्स की कटिंग के लिए सबसे पहले हमें armhole का देखना होता है, armhole कितना है। armhole जैसे हमारा अठारह है, अठारह का आधा कितना हुआ, armhole अठारह का आधा हुआ नौ इंच। अठारह का आधा armhole हुआ नौ इंच। अब नौ इंच के हिसाब से हम फैब्रिक को फोर फोल्ड में फैब्रिक ले लेंगे और हमें नौ इंच पे मार्किंग करनी है, जो armhole का सीधा सीधा है। अब यहाँ से हम तीन इंच पे मार्किंग करेंगे। तीन इंच पे मार्किंग करने के बाद जो बंद साइड हमारी साइड हमारी तरफ है वहाँ से हमें साढ़े तीन इंच पे मार्क करना है। ये हर साइज़ के लिए साढ़े तीन इंच सेम ही रहेगा। अब जो हमने प्लस का निशान बनाया है और साढ़े तीन इंच पे जो मार्क लिया है वहाँ से एक तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ से अब जो ये यहाँ हमने निशान लिया, यहाँ हल्की सी गोलाई, ऐसे हल्की सी गोलाई बना देंगे। ऐसे गोलाई लेना बहुत इजी होता है। और हल्की सी गोलाई हम यहाँ भी दे देंगे, हल्की सी राउंड शेप यहाँ भी ऐसे कर देनी है ताकि सिलाई में प्रॉब्लम ना आए। उसके बाद जो ये हमने मार्क किया है इसके बीच, इसके बीचों बीच ऐसे इंची टेप आप सेट करिए, इसका इंची टेप को हाफ में फोल्ड कर लीजिए और यहाँ एक निशान ले लीजिए। जो बीच में निशान आया इस निशान की और अंदर एक पौना इंच पे हम निशान लेंगे और अंदर की जो गोलाई है वो गोलाई दे देंगे। ये पौना इंच का डिफरेंस होता है बीच में और ये ऐसे ये हमारी अंदर की गोलाई आ गई है। उसके बाद हम, हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे।
मैंने नौ इंच पे निशान लिया है, लेकिन आप नौ से थोड़ा सा कम पे निशान ले सकते हो। मुझे इसमें डिज़ाइन डालना था, क्योंकि जब हम किसी भी चीज़ की गोलाई लेते हैं, सीधा तो नौ इंच है, लेकिन गोलाई करने पे वो ऑटोमेटिकली हमारा थोड़ा सा बढ़ जाता है। जैसे अगर हम सीधी सड़क से जाएँ तो छोटा पड़ता है, अगर उसी सड़क को अगर गोलाई दे दें तो वो लंबा रास्ता हो जाता है। तो इसी तरह होता है। अगर आप नौ इंच पे ले रहे हो, मुझे तो डिज़ाइन डालना था, इसलिए मैंने एग्जैक्ट हाफ लिया था। आप साढ़े आठ पौने नौ इंच भी ले सकते हो। अब नीचे जो मेरी मोरी है वो है तेरह इंच, तो मैं यहाँ साढ़े छः इंच पे मार्क करूँगी और डेढ़ इंच में एक्स्ट्रा अंदर फैब्रिक छोड़ूँगी इसमें। और ये जो बाहर वाला निशान बाहर है एक्स्ट्रा फैब्रिक, उसके साथ इसको ज्वाइन करूँगी और अब इसकी कटिंग कर लूँगी। ये अंदर वाली कटिंग करने से पहले, ये अंदर वाली गहराई देने से पहले एक बार आप फैब्रिक को चेक ज़रूर कर ले कि जो दोनों स्लीव्स हैं उसकी जो है राइट साइड यानी जो सीधी साइड है वो एक दूसरे को फेस करते हुए होनी चाहिए, एक दूसरे को फेस करते हुए होनी चाहिए राइट साइड, तब जाके आप फ्रंट पार्ट की गोलाई दीजिए। पहले फैब्रिक को अच्छे से सेट किए कीजिए, बीचों बीच एक नोच लगा लीजिए जिससे कि फैब्रिक का बीचों बीच हमें पता चल जाए गोलाई देते टाइम। उसके बाद हम फैब्रिक को खोल लेंगे। खोलने के बाद अब हम यहाँ से इसको गोलाई दे देंगे। जितनी फिनिशिंग से आप गोलाई देंगे आपकी स्लीव्स जुड़ने के बाद शर्ट के साथ उतनी ही ज़्यादा सुंदर दिखाई देगी। ये देखिए फ्रंट पार्ट की गोलाई में और बैक पार्ट की गोलाई में इतना डिफरेंस आता है। आप देख सकते हो कहीं किसी तरह की कोई एक्स्ट्रा कटी फटी चीज़ें अलग से आपको दिख नहीं रही होंगी, जो अगर दिख रही हो तो उसे आप ऐसे करके निकाल सकते हैं।